तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, आपको पता होगा व्हाट्सएप की नई पॉलिसी आने के बाद कितना ज़्यादा कुछ होने लगा था, जिसको लेके उन्होंने व्हाट्सएप की पॉलिसी को थोड़ा एक्सटेंड कर दिया था इसको एक्सेप्ट करने के लिए। बट उन्होंने अभी लेटेस्ट अपडेट में ये क्लियर कर दिया है कि वो अपनी जो पॉलिसी है या फिर जो उनके रूल हैं वो आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में दोस्तों ये बताने वाला हूँ क्या उन्होंने अब बोला है और क्या अपडेट आया है, तो उसके बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं व्हाट्सअप के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ। दोस्तों व्हाट्सअप ने जो अपने लेटर बीटा यूज बीटा अपडेट है, बीटा वर्जन पे व्हाट्सअप के अपडेट करा है, उसके बाद हुआ क्या दोस्तों, जो व्हाट्सअप नॉर्मल यूज़र आप यूज़ करेंगे तो आपको वहाँ पर एक नोटिफिकेशन आएगा, वहाँ पर आपको लिखा होगा उसको एक्शन को, आप जैसे ही उस पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक स्क्रीनशॉट मिलेगा, या बोल सकते हैं दो आपको स्क्रीन मिलेगी, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूँ। उस पर यह लिखा हुआ है दोस्तों कि हम आपके डेटा को कहीं शेयर नहीं करेंगे, बट हम अपनी पॉलिसी को एक्सटेंड नहीं करने वाले। अब आपको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा 15 मई को। अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो अब आपका अकाउंट वहाँ डिलीट हो सकता है व्हाट्सअप को, जो कि उन्होंने क्लियरली क्लियरली कह चुके हैं। तो मैं आगे आपको वीडियो में विद प्रूफ बताने वाला हूँ कैसा अपडेट है और क्या क्या आपको कहाँ क्या चीज़ मिलने वाली है। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि अगर आप व्हाट्सअप के बीटा यूज़र हैं तो आप अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे, व्हाट्सअप को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा एक नोटिफिकेशन दिखेगा, यहाँ लिखा हुआ है you are we are updating our term and policy, tap to review. आपको यहाँ पर रिव्यू के लिए जैसे ही क्लिक करेंगे, मैं मैंने क्लिक कर लिया था, तो आप जैसे ही उस पर रिव्यू के लिए क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा ऑप्शन मिलेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर दिख रहा होगा we are updating our term and policy. यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है before your review here are something to. यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जैसा हमने आपको पहले बताया था, हम वहाँ पर वैसे ही आपकी पॉलिसी को अपडेट करने के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं। हम आपकी अपडेट करना, हम हम पॉलिसी को अपडेट करेंगे। यहाँ पर हम आपकी कोई पर्सनल जो कि आपकी कन्वर्सेशन रहेगी वो एंड टू एंड कन्वर्सेशन रहेगी, इनक्रप्टेड रहेगी, हम इसको चेंज नहीं करेंगे, मतलब आपका डेटा पूरी सिक्योर्ड रहेगा। यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है you can not read और लिसन your personal conversation और we are making easier to chat with business. यहाँ पर हम इसलिए इसको करना चाह रहे हैं जिससे आप बिजनेस के थ्रू, मतलब जो फेसबुक, इंस्टाग्राम या दूसरे भी जो बिजनेस है वो ईजीली इनक्रप्ट कर सके, तो इसके लिए हम सिक्योरिटी को अपडेट कर रहे हैं जो कि शॉपिंग पर्पज़ के लिए। और we are responsible explain we are changing, हम जो जो चेंजेस कर रहे हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं हम क्या क्या चेंज कर रहे हैं। हम जैसे ही मैं उस पर क्लिक करूँगा दोस्तों, ये लिंक दिया हुआ है, यहाँ लिंक पे जाएंगे तो ये सीधा आपको यहाँ पर ले जाएगा वी आर अपडेटिंग. यहाँ साफ साफ उन्होंने लिखा है व्हाट्स is changing, हम क्या क्या चेंज कर रहे हैं। हम यहाँ पर इसलिए चेंज कर रहे हैं कि ईजीली आप व्हाट्सअप के थ्रू, आप एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, मतलब व्हाट्सअप पे अगर आप कोई अगर आपने अपने मोबाइल में कोई शॉप्स, कोई आपने चीज़ परचेज़ करने को सर्च मारी थी या कोई प्रोडक्ट आपने सर्च मारा था तो वो आपको व्हाट्सएप पे आपको मिलेगा, वहाँ से उसको परचेज़ कर सकते हैं। तो हम उसको ईजी करना चाह रहे हैं। We are providing further clarity about how to collect and share. हम आपको एक एक चीज़ बताने वाले हैं, हम आपका क्या कलेक्ट करेंगे और क्या आपका नहीं कलेक्ट करेंगे या कहें क्या चीज़ हम शेयर करेंगे, ये बताने वाले हैं। प्राइवेट सिक्योरिटी, हम personal chat and family with never change. जो आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन है हम कोई लीक नहीं करेंगे, ये उन्होंने साफ साफ कह दिया है। वी आर इन कंट्रोल, ये उसने साफ साफ किया है कि हम सिर्फ बिजनेस पर्पज़ के लिए आपके डेटा को शेयर करेंगे, वो भी उन्हें जो बिजनेस के लिए लगता है, बट आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन, फैमिली इन्फॉर्मेशन हम किसी के साथ शेयर नहीं करेंगे। तो ये उन्होंने कहा हुआ है। उसके बाद आप दूसरी तरफ उसको स्वाइप करेंगे, एक और पेज लिखा हुआ है, यहाँ साफ साफ लिखा हुआ है we are not changing the privacy policy for your personal conversation. जो आपकी पर्सनल कन्वर्सेशन की जो पॉलिसी थी हम उसको चेंज नहीं करेंगे, वो वैसी की वैसी रहेगी। With in this update you are providing more information about term. इस अपडेट में हम आपको बताने वाले हैं हम क्या क्या नई चेंजेस करने वाले हैं। How can chat with business it's your. दोस्तों इसका मेन एग्जांपल उन्होंने दिया है कि अगर आप फेसबुक चलाते हैं या इंस्टाग्राम चलाते हैं, वहाँ पर अगर आप फॉरगेट अपना पासवर्ड करेंगे तो वहाँ पर आपको एक अलग से ऑप्शन मिलने लग जाएगा कि आप व्हाट्सएप पे भी उसका कोड ले सकते हैं। मतलब जो ओटीपी आएगा आपका सिक्योरिटी कोड आप, आप व्हाट्सएप पे भी मंगवा सकते हैं। तो ऐसे रिलेटेड बिजनेस का वर्क वो करना चाह रहे हैं, तो ये साफ साफ लिखा हुआ है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, जो मेन हेडलाइन आप देखेंगे यहाँ पर साफ साफ एक चीज़ तो ये लिखी हुई कि हम फेसबुक के साथ आपको डेटा को यहाँ पर शेयर जरूर करेंगे। और लास्ट में यह लिखा हुआ है the term and policy of this effect to May पंद्रह दो हज़ार इक्कीस, please accept this update to continue using WhatsApp to after this date. अगर आप अपडेट, अगर आपने उसको एक्सेप्ट कर लिया पॉलिसी को तो आप उसको व्हाट्सएप को यूज़ करते रहेंगे कंटिन्यू। अगर आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते तो उसके लिए आप यहाँ क्लिक here करेंगे। यहाँ पर साफ साफ लिखा है अगर आपने यहाँ पर पंद्रह मई दो हज़ार इक्कीस के बाद भी इसको एक्सेप्ट नहीं करा, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है, तो हम आपके जो कि व्हाट्सएप पे आपके जो नोटिफिकेशन है, आपके जो मैसेज हैं आपके पास रिसीव तो होंगे और आपकी जो कॉल आएंगी वो सब रिसीव होगी, व्हाट्सअप कॉल जो आएंगी, बट आप उसको रीड नहीं कर पाएंगे, ना आप व्हाट्सअप सेंड, ना आप उसमें कुछ सेंड कर पाएंगे, ना कुछ आप रीड या लिसन कर पाएंगे। और कुछ टाइम बाद वो आपका डेटा वहाँ एक सौ बीस दिन के बाद आपका वहाँ से अकाउंट को पूरी तरह से डिलीट कर दिया जाएगा। क्योंकि जो कि पहला रूल था, अगर आप एक सौ बीस दिन तक व्हाट्सएप को यूज़ नहीं करते तो आपकी इन्फॉर्मेशन पूरी डिलीट कर दी जाती। तो सेम वही प्रोसेस थे, अगर पंद्रह मई के बाद अगर आपने एक्सेप्ट नहीं करा तो उसके एक सौ बीस दिन बाद आपके डेटा को वहाँ पूरी तरह से डिलीट कर दिया जाएगा। मतलब तीन महीने के बाद आपका पूरा डेटा कन्वर्सेशन डिलीट हो जाएगी। उससे पहले आपका जो मैसेज आएंगे आप वो रीड नहीं कर पाएंगे या कोई कॉल आएगी तो आप अटेंड नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने ये साफ-साफ कह दिया है। एक चीज़ और जो उन्होंने लिखी है How business can manage their chat using Facebook tool. Facebook tool के थ्रू आपके यहाँ पर बिजनेस, आपके व्हाट्सएप की चैट को बिजनेस के थ्रू उन्हें मैनेज करेंगे। तो उन्होंने ये साफ साफ कह दिया गया है। आप यहाँ जाएंगे प्रोडक्ट एंड सर्विस में, यहाँ पर बता देंगे किस तरह से वो यूज़ करेंगे। We are chatting with business on WhatsApp, you can view the Facebook shop from their WhatsApp business profile. अगर आप व्हाट्सअप बिजनेस प्रोफाइल चलाएंगे, बिजनेस प्रोफाइल में आपको फेसबुक का शॉप वाला वहाँ पर आपको चैट मिल जाएगी। और you can, you may choose to use Facebook pay account to buy something WhatsApp without re entering your payment detail. अगर आप फेसबुक यूज़ करते हैं तो व्हाट्सअप के पेमेंट से आप इजीली विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन डाले वहाँ पर पे कर सकते हैं, मतलब आपकी चीज़ें वहाँ पर शेयर होंगी। और advertisement, business that advertise on Facebook and Instagram may be provide a link on their WhatsApp account directly in the advertisement, मतलब आपके पास एडवर्टाइजमेंट लिंक के थ्रू भी आएगी। तो उन्होंने साफ साफ कह दिया है, तो दोस्तों उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि हम अपनी पॉलिसी को अपडेट नहीं चेंज करने वाले। अब आपको पॉलिसी को एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। अगर आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो उसके बाद आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे। दोस्तों लेटेस्ट अपडेट यही था व्हाट्सएप की तरफ से, जो कि मैंने आपको बताया। तो थैंक यू. मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई दोस्तों प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, जिसको आगे जाके मैं अपडेट करूँ और अपनी गलतियों को सुधारूँ। दोस्तों अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों। और आप अभी मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।